एक किलो Gosht ki Nihari में से कितनी सर्विंग निकलेंगी, Cost क्या आएगी और Profit कैसे आपको तय करना है। साथ ही बताऊंगी कि कितनी बोटी आपको साथ में देनी है और किस तरीके से आप ज्यादा Profit कमा सकते हैं। Foodpanda Mobile की unboxing भी करेंगे। चलें जल्दी से धमाकेदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फैमिली, आप देख रहे हैं MrszaidiNihariRecipe in the kitchen. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। इस वक्त ऑर्डर तैयार हो रहा है एक दर्जन शामी कबाब और साथ ही आधा किलो लाहौरी चनों का डायरेक्ट ऑर्डर है, इसको हम तैयार कर रहे हैं। आप फ्रोजन आइटम, समोसे, रोल, कबाब भी अपने मेन्यू में ऐड कर सकते हैं फूडपांडा पे। आपने मेरी बिरयानी वाली वीडियो को इतना प्यार दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई मेरी एफर्ट, क्योंकि उसके अंदर मैंने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दिया। अगर आप चैनल पे नए हैं और आप अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं फूड से रिलेटेड, तो आप बिरयानी का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। किस तरह से Cost रखनी है, किस तरीके से आपको सर्विंग्स निकालनी है, कौन सा चावल लेना है और चावल कितना दुगना हो जाता है, सब कुछ डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दी है और वीडियो भी बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, तो आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। अब हम तैयारी कर लेते हैं यहाँ पर Nalli Beef Nihari की। यहाँ पर मैं बना रही हूँ डेढ़ किलो की। डेढ़ किलो Gosht की तो रेसिपी मैं आपको साथ साथ बताऊंगी ही, ये भी बताऊंगी कि अगर एक किलो Gosht की आप Nihari बना रहे हैं तो उसमें कितनी सर्विंग्स निकलेंगी, तो ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा डिटेल के साथ। साथ ही आपको Cost भी मिलेगी और साथ ही Profit तय करने का हर चीज़ मैं उसके अंदर मैं बता दूंगी। लेकिन उससे पहले आप ये वीडियो पूरी देखें, साथ साथ भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं और ये वीडियो भी सुनते रहें क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप्स हैं इसके अंदर। बहुत ही आसान रेसिपी है। सबसे पहले हमने घी डाला है तकरीबन दो कप, और घी डालने के बाद उसमें शामिल करेंगे प्याज, जिसे हमें बारीक बारीक काट लिया। अगर आपके पास बड़े साइज की प्याज नहीं है तो आप दो मीडियम साइज की प्याज भी ले सकते हैं। इसको हल्का सा आपको कलर देना है और फिर इसमें Gosht शामिल कर देंगे और Gosht को बहुत ही अच्छी तरह भूनना है लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ। इसमें मैंने कुछ मसाले डाले हैं, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया और साथ ही डाला है मैंने बाजार का, किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, डेढ़ पैकेट Nihari Masala. मैंने जो पहले आपको रेसिपीज बताई हैं उसमें मैंने अपना मसाला बना के शामिल किया है, वो भी आप डाल सकते हैं। बेसिकली Nihari में यूज होने वाले जो मसाले हैं इसमें होता है सौंठ, पीपली, जो खास तौर पे जो है जनरल स्टोर से नहीं मिलती, वो पंसार से ही लानी पड़ती है आपको, तो इसलिए ये मेरा अर्जेंट ऑर्डर था, सुबह ही मुझे डिलीवर करवाना था, तो इस वजह से मैंने ये मसाला यूज़ किया। इससे भी बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। जब मैं अपना मसाला बना के उससे Nihari बनाती हूँ, जैसे जो पैकेट का मसाला होता है उसके भी दो से तीन चम्मच मैं शामिल कर देती हूँ, जिससे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। Nihari में बोटी बहुत ही ज़्यादा गली हुई होनी चाहिए कि आप चम्मच मारे तो बोटी रेशा रेशा हो जाए। जैसे ढाई से तीन घंटे अगर आम Gosht गलता है खानों के लिए, तो इसको आप तकरीबन चार से पाँच घंटे पकाएंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर, ताकि बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट बने। Nalli में से गूदा निकाल रही हूँ। इसके जो आप Price सेट करेंगे, जैसे Nihari है उसके अलग Price सेट करेंगे, NalliNihari के अलग Price सेट करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस तरह से लोग होते हैं उनको NalliNihari नहीं पसंद होती, जैसे कि मुझे पर्सनली NalliNihari नहीं पसंद, सिंपल निहारी अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैं इसमें शामिल कर दूंगी, इसके अंदर से हड्डियाँ निकाल लूँगी और जो बोटियाँ हैं वो अलग करके उसके शॉपर बना लूँगी। शोरबे का अलग शॉपर बनेगा, बोटियों का अलग शॉपर बनेगा। जब मुझे निहारी बनानी होगी तो मैं एक पैकेट निकालूंगी, उसमें बोटी डालकर इसको गर्म कर लूंगी और ऊपर से जो है ना ऑयल अलग कर लूंगी, बोटी को भी अलग कर लूंगी। जब अच्छी तरह से निहारी गर्म हो जाएगी तो उसके अंदर मैं आटा मिक्स करके तकरीबन आधा घंटा इसे पकाऊंगी और मज़ेदार से हमारी जो निहारी है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी, खाने के लिए भी और डिलीवर करने के लिए भी। निहारी बोंग के साथ ही बहुत ही मज़ेदार लगती है, इसकी वजह से लेस भी आता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल गोश्त से भी निहारी बना सकते हैं। जब हम खाना डिलीवर करते हैं तो सिंगल सर्विंग और डबल सर्विंग के हिसाब से करते हैं। सिंगल सर्विंग यानी एक प्लेट, डबल सर्विंग यानी कि दो प्लेट। जब आप सिंगल सर्विंग निहारी देंगे तो उसका जो वेट होगा तकरीबन ढाई सौ से तीन सौ ग्राम के दरमियान होगा और पकने के बाद जो बोटी का साइज़ होगा वो आप देंगे साठ से सत्तर ग्राम सिंगल सर्विंग में। अगर बड़ी बोटी है तो उसको आप लंबाई में काट लेंगे, इसीलिए हम बड़ा साइज़ रखते हैं बोटी का, ताकि जब हम बोटी को काटें तो वो बहुत ही ज़्यादा बिखर ना जाए। अब मैं आपको बताती हूँ, जब आप एक बॉक्स डबल सर्विंग का जो बॉक्स होता है साढ़े सात सौ ग्राम का, उसके अंदर आप पाँच सौ ग्राम देंगे निहारी और उसके अंदर जो आप बोटी देंगे वो तकरीबन सौ ग्राम तक वो बोटी होगी। और उस बोटी के साथ जब आप उसको मेजर करेंगे तो तकरीबन पाँच सौ ग्राम की आपकी निहारी रेडी हो जाएगी। यहाँ पर जो है अगर आपको कोई बात समझ नहीं आए तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। अगर इन तमाम निहारी की बात की जाए, जब इसके अंदर हम आटा मिक्स करेंगे ये रेडी हो जाएगा। ये तकरीबन पाँच किलो निहारी बनती है। जी हाँ, जो दो बड़े शॉपर बने हैं उसमें तीन तीन सर्विंग निकलेगी, यानी कि पाँच सौ पाँच सौ ग्राम के तीन तीन बॉक्स निकलेंगे और जो दो शॉपर हैं उसमें दो दो बॉक्स निकलेंगे, यानी कि तकरीबन हमारी पाँच किलो निहारी इसमें से हम निकालेंगे। सब जगह गोश्त के रेट अलग अलग होते हैं। मैंने इस्लामाबाद रावलपिंडी के हिसाब से रेट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखे हैं। कहीं तेरह सौ रुपये किलो, कहीं चौदह, कहीं पंद्रह सौ रुपये किलो गोश्त होता है। जो मैंने Cost बताई है, हो सकता है आपके इलाके में कम रेट हो, आपकी Cost कम आए, आपको Profit ज़्यादा हो, क्योंकि Cost के साथ आप बीस से तीस परसेंट Profit रख सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर रखेंगे तो वो कस्टमर को महंगा लगेगा। लेकिन आपको निहारी में फिफ्टी परसेंट नहीं, पूरा हंड्रेड परसेंट Profit होता है। वो कैसे, वो मैं आगे चल के आपको बताती हूँ। जिस तरह डेढ़ किलो में हमने दस सर्विंग निकाली, अगर आप एक किलो गोश्त की निहारी बना रहे हैं तो आपकी तकरीबन छः से सात सर्विंग आराम से निकल जाएंगी पाँच सौ ग्राम की। और वो आप अगर सेल करेंगे पाँच सौ पचास रुपए की,
अगर आप तीन से चार सर्विंग भी सेल करते हैं
तो आपकी Cost आराम से निकल आएगी और बाकी जो चार सर्विंग है वो आपका Profit. यहाँ पर जो है ऑर्डर रेडी हो चुका है, तकरीबन डेढ़ किलो यानी तीन बॉक्स उनको चाहिए थे निहारी के, जिसके अंदर मैंने तकरीबन सौ ग्राम से भी ऊपर बोटियाँ डाली हैं, दो यानी कि साठ साठ ग्राम की दो बोटियाँ इसके अंदर शामिल की हैं।
और मैंने यहाँ पर तीन बॉक्स तैयार किए हैं। धनिया, मिर्चें, लीमू, ब्राउन अनियन ये अलग से दिया है और ऊपर से भी थोड़ा सा गार्निश कर दिया है। लोगों का जो मसला आता है कि हम ऑर्डर कैसे डिलीवर करवाएं, उनके घर में भी कोई नहीं है, वो किस तरह से डिलीवर करेंगे। यहाँ पर आप बाइकिया या इनड्राइव के थ्रू भी करवा सकते हैं डिलीवर। अगर आपके मेन्यू में Nihari शामिल नहीं है तो जल्दी से यकीनन आप शामिल कर लेंगे इस वीडियो के बाद, क्योंकि आपको यहाँ पर मिल रहा है बहुत ही ज़्यादा Profit. और आपको कस्टमर का भी ख्याल रखना है, अगर वो ज़्यादा बोटी मांग रहा है या क्वांटिटी ज़्यादा थोड़ी कह रहा है तो आपको क्वांटिटी भी ज़्यादा देनी होगी, क्योंकि आपका तो मार्जिन अच्छा खासा आ रहा है। मैं आपको ये दिखा रही हूँ, लास्ट बिरयानी वाले वीडियो में काफ़ी सारे मेरे पास यूट्यूब पर भी कमेंट आ रहे थे, इंस्टाग्राम पर भी कमेंट आ रहे थे, जो आपने चावल छाने थे वो वाली जो छन्नी थी वो आपने कहाँ से ली। ये मैंने ली थी दराज से, एक वीडियो बनाई है दराज शॉपिंग हॉल, आप वो भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक लगा दूंगी, आप देख सकते हैं ये कितने की थी और उसका लिंक वगैरह सब चेक कर सकते हैं। हलीम हो जाए बाय MrszaidiNihariRecipe, हमारी जो सेकंड ब्रांच है वहाँ के लिए ये मोबाइल आया है। हमने वैसे तो डिवाइस ही मंगवाई थी, लेकिन आजकल मोबाइल ही मिल रहा है, जैसा कि मैं अपने पहले वीडियो में ही बता चुकी हूँ। अगर आपने मेरे सेकंड ब्रांच वाली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर जाके देखें, वहाँ पर मैंने पूरा टूर करवाया है अपने सेकंड ब्रांच का। जब मैं इन सारी चीज़ों की कैलकुलेशन करती हूँ तो मेरा दिमाग बहुत ही ज़्यादा फास्ट फास्ट भागने लगता है,
क्योंकि बहुत ही ज़्यादा दिमाग का काम होता है,
लेकिन आपके लिए आसानी कर दी है, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अभी भी वॉइस ओवर करते करते बहुत ही ज़्यादा पसीने आ रहे हैं, क्योंकि फैन ऑफ किया हुआ है, मेरा माइक जो है वो ख़राब हो चुका है। बहरहाल वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह आपसे मिलती हूँ इसी प्लेटफॉर्म पर, इसी चैनल पर, लेकिन एक नई और ज़बरदस्ती वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।